नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। मेरा नाम है अनिरुद्ध और आज के इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं Physical Geography के लेक्चर नंबर 15 को। दोस्तों, Physical Geography में जो हमने पिछले दो या तीन लेक्चर्स में हमने चीजें कवर करी थी, उसमें हमने बेसिकली इन चीजों को कवर किया था कि ह्यूमिडिटी क्या होती है और साथ में क्लाउड फॉर्मेशन क्या होती है और अलग-अलग तरह के क्लाउड्स क्या होते हैं। आज के इस लेक्चर में जो चीजें हम समझने वाले हैं वो एक, एक तरीके से ऐसा मान लीजिए कि ये सारी की सारी चीजें जो अभी तक आप सीख कर आए हैं इनको अप्लाई करने वाले हैं in order to understand the very very beautiful and the awesome concept of precipitation. जी हाँ, यहाँ पर थोड़ा सा इनजस्टिस है in the case of geography. वो इनजस्टिस ये है कि बच्चे अक्सर Precipitation के टॉपिक को rainfall तक ही सीमित रखते हैं, लेकिन दोस्तों आज के इस लेक्चर में मैं आपके साथ Precipitation क्या होती है और Precipitation की जो अलग-अलग तरह की किस्में होती हैं, यहाँ पे मैं आपके साथ पांच तरह की Precipitation की टाइप्स की बात करने वाला हूँ, वो सारी की सारी डिस्कशन करी जाएगी। और दोस्तों बताना चाहूंगा कि rainfall भी असल में एक तरह की Precipitation की किस्म ही होती है। हाँ, वो बात अलग है कि UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से rainfall जो है वो काफी ज्यादा बड़ी भूमिका निभाती है, इसीलिए इसको लेकर हम थोड़ा सा ब्रॉडली डिस्कशन करने वाले हैं। खैर एनीवेज, जो मैंने पहले के दो लेक्चर्स में आपके साथ डिस्कशन करी है ह्यूमिडिटी की और क्लाउड्स की, आपने देखा होगा किस तरीके से ह्यूमिडिटी जो है वो कंडेंसेशन में तब्दील होती है। आपने देखा होगा क्लाउड फॉर्मेशन कितनी इंपॉर्टेंट है अगर हमें rainfall करवानी है। तो जो कॉन्सेप्ट्स आप अभी तक देखकर आए थे और समझकर आए थे, उन्हीं कॉन्सेप्ट्स को आज आप अप्लाई करेंगे और आप समझेंगे the very very important and the significant concept of formation of rainfall और इसकी किस कितनी प्रकार की जो किस्में होती हैं, अलग-अलग rainfall कहां-कहां देखने को मिलती है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। एक बार फिर से आपको याद करवा दूं दोस्तों, अगर आप लोग मुझसे जुड़ना चाहते हैं टेलीग्राम पे तो यहां पर दिए गए Telegram Channel के माध्यम से जुड़ सकते हैं, जिसके चलते आपको इस लेक्चर के नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे। इसके अतिरिक्त आप मुझसे कहीं भी जुड़ सकते हैं using this particular handle Anirudh fifteen A. Also आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, कल यानी कि 18 तारीख आखिरी दिन है, Unacademy की तरफ से चलाया गया था बहुत ही बेहतरीन फ्रीडम ऑफर, जिसमें कि अगर आप लोग UPSC का प्लस का कॉम्बो लेते हैं तो आपको ये वाला फाइनल प्राइस पड़ता है 49,680 रुपीस का। जी हाँ, you have to compare it with the offline prices, जहां पर अगर आप जाके UPSC की तैयारी करते हैं दोस्तों तो आपको लगभग 2,20,000 के आसपास का खर्चा आता है। ये आम तौर पे कॉस्ट है जो कि ऑफलाइन कोचिंग में आती है। अभी कई सारे बच्चे सोच रहे होंगे कि जैसे ही अनलॉकिंग हो जाएगी वैसे ही जाके मैं ऑफलाइन पढ़ना शुरू कर दूंगा, लेकिन दोस्तों बताना चाहूंगा Unacademy आपको वो सारी की सारी चीजें एक साल में मात्र 49,680, even less than 50,000 rupees cost में दे रही है। तो जितने बच्चे ऑफलाइन में पढ़ते हैं 2,20,000 में, उतने में Unacademy में पढ़ते हैं कम से कम 4 बच्चे। अब यही चीजें अगर आप 2 साल का लेना चाहते हैं तो आपके पास ऑफर है 71,800 रुपीज में ले सकते हैं, और 3 साल का ऑफर भी आपके लिए वैलिड है इसमें आप 87,000 रुपीज का कोर्स परचेज कर सकते हैं। The most important part is कि यहाँ पर आपको केवल preparation ही नहीं मिलती है, आपको दोस्तों preparation के साथ साथ टेस्ट सीरीज का कॉम्बो मिलता है, ऑप्शनल टेस्ट सीरीज मिलती है, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज मिलती है और मेंस की टेस्ट सीरीज मिलती है। इन चीजों की अलग से भी कॉस्ट ओपन मार्केट में कम से कम 45,000 की आती है, लेकिन Unacademy आपको ये सारी की सारी चीजें एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट दे रही है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि ऑप्शनल्स कुछ ना कुछ अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पर जितने भी इंपॉर्टेंट ऑप्शनल्स हैं और जितनी भी अच्छी फैकल्टीज हैं वो आपको गाइड करने के लिए अवेलेबल हैं। पवन कुमार सर हुए, प्रवीण किशोर सर हुए, जो नाम आप लेंगे वो नाम Unacademy पर आपको गाइडेंस देने के लिए अवेलेबल करवा दिया गया है दोस्तों। और दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो कि आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है वो है कि आपको ये वाला रेफरल कोड लगाना होगा ANIUPSC। इसमें Ani stands for Anirudh and UPSC stands for your journey. दोस्तों जब जब आप ये कोड लगाते हैं दिल मेरा भी धड़कता है और एक तरीके से सबसे अच्छी गुरुदक्षिणा अगर आप मुझे देख सकते हैं तो वो यही कोड का एप्लीकेशन है। जैसे ही आप ये कोड लगाएंगे सबसे पहले तो आपको मिल जाएगा डिस्काउंट, और डिस्काउंट्स के साथ साथ आपको मेरे द्वारा पर्सनल गाइडेंस भी अवेलेबल हो जाएगी। जैसे आपकी UPSC की जर्नी में मैं आपकी हैंड होल्डिंग करने वाला हूं जैसे ही आप ये कोड लगाते हैं। दोस्तों इसके अलावा आपको कई सारी और चीजें भी Unacademy ऑफर कर रहा है। अगर आप लोग केवल दो महीने के लिए Subscription लेना चाहते हैं तो यहां पर भी आप ये Subscription ले सकते हैं। सिक्सटी डेज का प्लान आपको ऑफर किया जा रहा है जिसमें मात्र कॉस्ट आपको देनी पड़ रही है फिफ्टीन थाउजेंड। ये उन बच्चों के लिए है जो केवल इस साल के प्रीलिम्स को अटेम्प्ट करना चाहते हैं and they do not want to spend too much money. So Unacademy understands कि फाइनेंशियल रियलिटी एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है UPSC preparation का। इसी चीज को ख्याल रखते हुए आपके लिए ये वाला Special Subscription ऑफर लाया गया है जिसमें आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की एनालिसिस करवाई जाएगी, वन ईयर करंट अफेयर्स का राउंड अप भी आपको करवाया जाएगा। और दोस्तों आपको जो बैचेस हैं ये इंग्लिश भाषा में और बाइलिंगुअल भाषा दोनों में अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। राइट, इसके अलावा दोस्तों आप लोग मुझसे भी पढ़ सकते हैं प्लेटफॉर्म पर आके। ये सारे के सारे कोर्सेज आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे। Science and tech, Indian geography, Indian polity, geomorphology, all the courses are available on the platform and you can access them completely अगर आप लोग एक बार प्लस का Subscription ले लेते हैं तो। राइट गाइस, शुरू कर देते हैं आज की क्लास को और स्टार्ट करेंगे Precipitation को। थोड़ा सा अपने अंदर के जो इमेजिनेशंस है उसको ओपन करिए, किस तरीके से हवा की मूवमेंट होने वाली है, कंडेंसेशन होने वाली है, आज बड़ा कुछ सीखने को मिलेगा। सिंपल सी बात आपको बताऊंगा, Precipitation क्या होती है। अभी तक हमने क्या देखा था? अभी तक हमने देखा था कि हवा जो है वो ऊपर राइज करती है। दोस्तों हमने देखा था हवा जब ऊपर ऊपर राइज करती जाती है तो उसके अंदर जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी है वो बदलती रहती है। आपको ध्यान होगा एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी के चैप्टर में हम ये चीज पढ़कर आए थे कि जैसे जैसे आपकी हवा ऊपर राइज करेगी वैसे वैसे रिलेटिव ह्यूमिडिटी के जो लेवल्स हैं वो उसमें चेंज होते रहेंगे। दोस्तों यही जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी के लेवल्स चेंज होते रहते हैं इसको हम लोग क्या बोलते हैं? आपकी हवा जब नीचे से ऊपर जा रही है यहां पे उसका टेम्परेचर काफी हाई था, लेकिन जब ये यहां पे पहुंच जाएगी तो टेम्परेचर कम हो जाएगा। सबसे पहला प्रोसेस क्या हुआ? सबसे पहला प्रोसेस होता है कूलिंग का। सबसे पहला प्रोसेस होता है कूलिंग का। दोस्तों कूलिंग के बाद एक पर्टिकुलर लेवल को क्रॉस करने के बाद यहां पर कंडेंसेशन होनी शुरू हो जाती है। दोस्तों सेकंड इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है कंडेंसेशन का। अक्सर यहाँ पे टीचर बोल देते हैं कूलिंग, कंडेंसेशन एंड rainfall, लेकिन मैं क्या बोलता हूं, मैं बोलता हूं कूलिंग, कंडेंसेशन एंड Precipitation, क्योंकि ये जरूरी नहीं कि हर बार Precipitation के नाम पे केवल rainfall ही हो, कुछ और फिनोमिना भी तो हो सकता है। हो सकता है rainfall की जगह पे शायद ड्रिजल हो, जो भीनी भीनी बारिश आपको देखने को मिलती है। हो सकता है कि ड्रिजल की जगह वहां पे हेल स्टॉर्म आ जाए, हो सकता है हेल स्टॉर्म की जगह वहां पे स्लीट आ जाए, हो सकता है फ्रीजिंग रेन आ जाए। दोस्तों ये सारे के सारे नाम जो मैं आपके सामने ले रहा हूं ये बेसिकली Precipitation की ही किस्में मानी जाती हैं। इसीलिए यहां पे अगर आप देखेंगे, it is a process of falling of atmospheric moisture on the surface in any form due to gravity. Gravity एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। ग्रेविटी के बगैर तो ऑब्वियसली कोई भी जो पानी है, फिर भले वो मॉइस्चर है किसी भी फॉर्म में है, वो नीचे नहीं गिरेगा। लेकिन यहां पर अगेन आपको समझना है कि ग्रेविटी के फैक्टर को कई बच्चे मिस आउट कर देते हैं। Gravity plays the most important role. अगर ग्रेविटी नहीं होगी, गुरुत्वाकर्षण नहीं होगा, तो क्या कोई भी मॉइस्चर नीचे आएगा? जी नहीं, नहीं आएगा। नाउ अगर बात करें हमारे UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से, हमारे लिए Precipitation की जो फॉर्म्स हैं वो कुल मिला के पांच फॉर्म्स हैं जो हमें देखने को मिल जाती हैं। Now, precipitation occurs when a portion of the atmosphere becomes saturated with water vapor so that water condenses and precipitates. देखिए वही चीज हुई कि पानी पहले सैचुरेट होगा, सैचुरेट होने के बाद पानी जो है वो कंडेंस होगा, कंडेंस होने के बाद पानी जो है वो प्रेसिपिटेट करेगा। किस फॉर्म में करेगा वो बात करेंगे। ये देखिए फिर से एक बार याद कर लीजिए, नंबर वन पे पहले कूलिंग होती है, नंबर टू पे दोस्तों कंडेंसेशन होती है because of saturation, and number three पे होती है Precipitation. अगर बात करें Precipitation की अलग-अलग किस्में क्या होती हैं, मैंने यहाँ पे आपके सामने एक सिंगल इमेज में इसलिए दिखाया है so that you can take a simple सा स्क्रीनशॉट और अपने जो है रेफरेंस पर्पस के लिए इनको रख सकते हैं। हालांकि मैं आपको वन बाय वन करके बताऊंगा कि एग्जैक्टली ड्रिजल क्या होता है, स्नो क्या होता है, स्लीट क्या होता है, वगैरह वगैरह। अब ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, जो इसकी पांच किस्में होती हैं, सबसे ज्यादा रेलेवेंट, सबसे ज्यादा important from the point of view of UPSC obviously rainfall है, क्योंकि इसकी हम आगे जाके फर्दर किस्में पढ़ने वाले हैं। लेकिन इसके अलावा जो अन्य तरह की Precipitation होती हैं, यहां पर आती है स्नोफॉल, यहां पर आती है हेलस्टॉर्म, यहां पर आती है स्लीट और यहां पर आती है ड्रिजल। आपके सिंपल रेफरेंस के लिए यहां पर सिंगल सिंगल लाइन में दिया हुआ है, इसको जाके आप लोग आराम से रेफर कर सकते हैं। अगर बात करें कि एग्जैक्टली ड्रिजल क्या होता है, बड़ा सिंपल है। आपने कभी कभार सुना होगा आपस में बातचीत करते हुए दोस्तों में, फैमिली मेंबर्स में, कि आज बारिश नहीं हो रही, आज ड्रिजलिंग हो रही है। ड्रिजलिंग में क्या होता है, भीनी भीनी बारिश आपको देखने को मिलती है। ऑलमोस्ट आपको ऐसा लगता है कि जो पानी के ड्रॉपलेट्स है ना, बहुत ही छोटे-छोटे हैं, और इतने छोटे-छोटे हैं कि आपको कभी-कभार लगता है कि शायद ये हवा में फ्लोट कर रहे हैं, नीचे तक नहीं पहुंच रहे हैं। दोस्तों उसी चीज को ड्रिजल कहा जाता है, जो हम नॉर्मल अपनी भाषा यूज करते हैं कोलॉक्वियली।
When the drops of rain are very very small and they are of uniform size and they seem to float in the air, it is called as drizzle. तो क्या चीजें बोली मैंने? सबसे पहली बात तो जब ड्रॉप्स ऑफ रेन जो है ये बहुत छोटे होते हैं। दूसरी चीज, जब इनका साइज दोस्तों क्या होता है, यूनिफॉर्म होता है। एंड तीसरी चीज, जब ये हवा में फ्लोट कर रहे होते हैं, इस फिनोमिना को ड्रिजल कहा जाता है। केवल आपकी जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूं कि इसमें जो rainfall के ड्रॉप्स का साइज होता है ये 0.5 mm से कम होता है, लेकिन आपको इस चीज को याद नहीं करना है from the point of view of UPSC, it is not relevant. अगर हम बात करें स्नोफॉल की, स्नोफॉल इंडिया में देखने को कम मिलती है, हाँ थोड़ा नॉर्दर्न एरियाज में देखने को मिलती है, नॉर्थ वेस्टर्न एरियाज में देखने को मिलती है, जम्मू कश्मीर के उच्च, उत-, उत्तरी पहाड़ों में, या फिर अगर हम देखें सिक्किम वगैरह के या उत्तराखंड के बहुत ऊंचे पहाड़ों में देखने को मिलती है। अदरवाइज हमें स्नोफॉल देखने को नहीं मिलती। बट याद कीजिए वही वाला, अ, टेबल जो मैंने आपको बताया था एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी में, जब आपकी हवा, जब यहाँ से जहाँ पे टेम्परेचर जो है काफी ज्यादा हाई है, ये ग्राउंड लेवल है आपका दोस्तों, ये अगर आपका ग्राउंड लेवल का सरफेस है, जैसे जैसे आप ऊपर जाते रहेंगे, ऊपर जाते रहेंगे तो आपका जो वाटर वेपर है ये आइस में चेंज होता रहेगा। ये चीजें हम डिस्कस करके आए थे। तो सिमिलर सी कहानी है। बेसिकली इस केस में होता क्या है, जब क्लाउड फॉर्मेशन होती है बिलो जीरो डिग्रीज, यानी कि आप हवा में इतना ऊपर पहुंच चुके हैं, मान लीजिए आपके सरफेस के ऊपर टेम्परेचर 30 है, जैसे जैसे ऊपर जाएंगे तो यहां पर एक टाइम आएगा जब आपका एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर जीरो डिग्री क्रॉस हो जाएगा। जब आप जीरो डिग्री के नीचे जाएंगे तो यहां पर जो भी आपको क्लाउड्स देखने को मिलेंगे वहां पर आपको आइस फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। अब जिस बादल के अंदर बर्फ है तो जब वो फटेगा और नीचे गिरेगा तो ऑब्वियसली बर्फ के रूप में ही तो नीचे गिरेगा। तो जी हाँ, this occurs when the cloud formation occurs below zero degree Celsius. और ये कॉमनली आपको कहाँ देखने को मिलता है? ये आपको ट्रॉपिकल एरियाज में या सब ट्रॉपिकल एरियाज में कम देखने को मिलता है। ये मेनली आपको मिड लैटिट्यूड्स या फिर हाई लैटिट्यूड्स में देखने को मिलता है। मिड लैटिट्यूड्स, हाई लैटिट्यूड्स क्या होते हैं, कई बार बात कर चुके हैं दोस्तों। ये अगर आपका धरती का गोला है, यहाँ पर आपका जीरो डिग्री है, तो समवेयर ओवर हेयर जब आप 35 डिग्रीज को क्रॉस कर जाते हैं और यहाँ से लेकर के 90 डिग्री के एरिया तक, इस एरिया को हम लोग बोल देते हैं mid latitudes and high latitudes. तो वहां पर आपको बड़ा कॉमनली देखने को मिलता है। अगर आप देखें जो यूरोप के देश हैं, नीदरलैंड्स हुआ, फिनलैंड हुआ, स्वीडन हुआ, उसके बाद कई सारे अन्य देश हैं, वहां पर आपको देखने को मिलता है। रशिया में देखने को मिलता है, यूएसए, कनाडा में देखने को मिलता है, लेकिन ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज में आपको देखने को नहीं मिलेगा। वहां पर अगर आपको स्नोफॉल देखने को मिलेगी तो कहां मिलेगी दोस्तों? वहां पर आपको हाई एल्टीट्यूड पे देखने को मिलेगी, क्योंकि वहां पर आपको लैटिट्यूड उतना हाई नहीं मिल रहा, लेकिन आपको ऊंचाई हाई मिल रही है, इसलिए आपको वहां पर भी स्नोफॉल देखने को मिल जाती है। होता क्या है, आपके सामने है दोस्तों, स्नोफॉल हर किसी को अच्छी लगती है देखने में। It is a precipitation of white and opaque crystals, ये आपकी होती है स्नोफॉल। नंबर थ्री पे बात करते हैं स्लीट की। This is where the confusion starts. अभी तक बड़ा सिंपल था, ड्रिजल में भीनी भीनी बारिश, बर्फ में एकदम आपकी बर्फ गिर रही है। दोस्तों अब थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है स्लीट में और हेल में।
हेल एक्चुअली काफी आसान है, I will come back to the point of sleet. अगर हम हेल को समझें, हेल को हिंदी में क्या बोलते हैं? जिस दिन दोस्तों हम ये बोलते हैं कि बारिश के गड़े पड़ रहे हैं, गड़े थोड़ा सा कोलोकियल टर्म है, पंजाब हरियाणा साइड यूज होता है, आई डोंट नो कि बाकी सेंट्रल इंडिया में क्या यूज होता है। जब हम बोलते हैं बर्फ के मोटे मोटे टुकड़े गिर रहे हैं, स्नोफॉल नहीं, बर्फ के टुकड़े गिरते हैं। दोस्तों छोटे छोटे आइस पैलेट्स होते हैं, अगर आप किसी दिन इसको उठा के देखेंगे हाथ में, आपको लगेगा ये ऑलमोस्ट एक प्याज की तरह होता है, एक तरफ से थोड़ा हॉलो होता है, एक तरफ से थोड़ा सा कॉन्केव होता है। इस चीज को कहा जाता है हेल या फिर हेल स्टॉर्म, ठीक है। Hail is the most destructive form of precipitation which is produced in violent thunderstorms या फिर क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स। क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स याद है आपको, वो वाले जो हमने पढ़े थे, कॉलीफ्लावर शेप्ड आपके क्लाउड्स होते हैं। इस तरह के जो क्लाउड्स में जब आपकी बहुत ज्यादा तेज बारिश होती है, थंडरस्टॉर्म्स होते हैं, तो दोस्तों सडनली आपको धरती पे देखने को मिलते हैं इस तरह के छोटे-छोटे आइस के टुकड़े। आपको कभी-कभार सुना भी होगा, अगर आपके घर पे मान लीजिए बाहर एक, अ, अ, वो वाला एरिया है जहां पर पत्थर बना हुआ है, तो पत्थर के ऊपर जब बारिश पड़ती है तो बड़ी आवाज आती है। वो जब भी ज्यादा आवाज आती है तो मान के चलिए कि ये हेल स्टॉर्म का फिनोमिना आपको देखने को मिल रहा है। दोस्तों इसका जो डायमीटर होता है ये अक्सर पांच एम एम से ज्यादा होता है। It can hurt in some cases but generally ये ज्यादा हर्ट नहीं करते हैं। हाँ, अगर कोई बहुत नाजुक चीज होगी तो उसके ऊपर प्रेशर से गिरने से ये हर्ट भी कर सकते हैं। ये होती है हेल स्टॉर्म। कब फॉर्म होती है दोस्तों? जब आपका थंडरस्टॉर्म का कंडीशन फॉर्म होता है। थंडरस्टॉर्म का कंडीशन मैंने आपको क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड में पढ़ाया था, जब आपकी जो हवा है वो बहुत तेजी से ऊपर जाती है और जब वो बहुत तेजी से ऊपर जाती है तो उसका जो टेम्परेचर है ये सडनली बहुत कम होता है और फिर सडनली थंडरस्टॉर्म होता है। जो हमने फिनोमिना देखे हैं क्लाउड बर्स्ट के, जो 2013 वाला हमने फिनोमिना देखा था उत्तराखंड में, या फिर हम कई बार मुंबई में देख लेते हैं क्लाउड बर्स्ट का फिनोमिना। इस बार भी हमने देखा, मैक्लोडगंज में रिसेंटली हुआ था क्लाउड बर्स्ट का फिनोमिना। उस चीज को कहा जाता है क्लाउड बर्स्ट थंडरस्टॉर्म, और वो हमेशा ही क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड जो कि आपके कॉलीफ्लावर शेप्ड क्लाउड्स होते हैं उसके साथ संबंध रखते हैं। समझ आ गया आपको हेल, समझ आ गया आपको, समझ आ गया स्नोफॉल, आपको समझ आ गया ड्रिजल। अब एक चीज बच जाती है स्लीट। स्लीट क्या होती है? स्लीट को ध्यान से देखिए इस इमेज में दोस्तों। यहां पर जब यहां पर हम बात कर रहे हैं, ये आपकी रेन है, तो धीरे धीरे जो है मूवमेंट आपकी पहले फ्रीजिंग रेन की तरफ, फिर स्लीट की तरफ और फाइनली स्नो की तरफ होती है। यानी कि रेन और स्नो के बीच में कहीं पे आती है आपकी स्लीट। अब ये स्लीट क्या होती है? इट इज अ precipitation का टाइप जिसमें कि आपको mixture of rain and snow देखने को मिलता है। एक ऐसी किस्म जिसमें कि आपको rainfall और स्नोफॉल का मिक्सचर देखने को मिलता है, यानी कि कुछ मात्रा में आपको rainfall देखने को मिलेगी और कुछ मात्रा में आपको स्नोफॉल देखने को मिलेगी। यानी कि ये एक ऐसी जमी हुई बारिश होती है which forms when rain while falling to the earth passes through a layer of very cold air mass. मान के चलिए दो फिनोमेना है आपके पास। मैं क्या बोल रहा हूं कि मान के चलिए कि यहां पर आपका ये है क्लाउड, ठीक है, और यहां पर भी आपका ये है क्लाउड, ठीक है।
अब ये क्लाउड ने बारिश करनी शुरू करी। जब ये क्लाउड ने बारिश करनी शुरू करी तो बीच में एक ऐसा इलाका आया जहां पर अगर मान लीजिए यहां पर टेम्परेचर T1 था और यहां पर टेम्परेचर T2 था, इस वाले क्लाउड ने भी यहां पे बारिश करनी शुरू करी और यहां पर आपका टेम्परेचर T3 था और यहां पर बीच में आपका टेम्परेचर T4 था। ध्यान से सुनना मैं क्या बोलने वाला हूं। अगर हम बात करते हैं T1 और T2 की, मैं ये बोल रहा हूं कि T2 is less than T1, ठीक है। For example T2 is less than T1 और इस केस में मैं ये बोल रहा हूं कि जो आपका T4 है it is higher as compare to T3। दोस्तों अगर T4 T3 से ज्यादा है, जब वो बारिश वाला पानी इसके थ्रू गुजरेगा, it is possible कि वो पानी हवा में ही इवेपोरेट हो जाए और वो ग्राउंड लेवल तक ना पहुंच पाए। ये आपका ग्राउंड लेवल है, ठीक है, ये आपका ग्राउंड लेवल है। इट इज पॉसिबल क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर ज्यादा था, T4 was higher than T3, it is possible कि वो वहां तक ना पहुंच पाए। दोस्तों इसी के विपरीत एक और कंडीशन देखने को मिलती है, जो ये वाली कंडीशन है एक्चुअली T3 T4 वाली, ये बहुत कॉमनली देखने को मिल जाती है खास करके गर्म इलाकों में। लेकिन एक और कंडीशन होती है जो कि आपको ठंडे इलाकों में देखने को मिलती है। T1 और T2 के केस में अगर T2 T1 से कम है, अगर T2 कम है, जब ये पानी यहां से गिर रहा था तो हो सकता है बीच में ये पानी शायद जमने लग जाए। जब ये पानी दोस्तों जमने लग जाता है तो जब ये धरती तक पहुंचता है, थोड़ी थोड़ी तो यहाँ पे बारिश आती है और थोड़ी थोड़ी बीच में आपकी क्या देखने को मिलती है, आपको थोड़े थोड़े मोटे मोटे बर्फ के टुकड़े देखने को मिलते हैं। नाउ ध्यान से समझना, स्लीट में आपको मिक्सचर देखने को मिला बारिश का और स्नोफॉल का, लेकिन हेल में आपको केवल जो है स्मॉल आइस पेलेट्स देखने को मिलते हैं और इसीलिए इसको थोड़ा सा डिस्ट्रक्टिव भी कहा जाता है क्योंकि ये आपको थोड़ा सा हर्ट कर सकती है। लेकिन स्लीट के केस में ऐसा नहीं होता। नॉर्मली अगर हम देखते हैं इंडिया के नॉर्दर्न इंडिया में, नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में, जहां पर थोड़ा सा टेम्परेचर कभी कम हो जाता है अक्टूबर एंड में, तो कभी कभार हमें यहाँ पर स्लीट का फिनोमिना देखने को मिल जाता है। It is a frozen rain which forms when rain falling to the earth passes through a layer of the very cold air mass. दोस्तों इसका डायमीटर भी अप्रॉक्सीमेटली 5 mm से ज्यादा होता है, बट फिर से आपको बता दूं ये चीजें आपको याद करनी बिल्कुल भी रेलिवेंट नहीं है from the point of view of UPSC geography GS. समझ आ गई बात? चारों की चारों चीजें समझ आ गई। एक चीज बच गई है जिसको लेकर हमारा बाकी का पूरा लेक्चर होने वाला है, दैट इज rainfall. उसकी बात कर लेते हैं। बट बिफोर दैट एक और चीज आपको बता दूं, कई सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं धुंध और मिस्ट। धुंध और मिस्ट यानी कि फॉग और मिस्ट, ये Precipitation की किस्में नहीं है क्योंकि इसमें वाटर वेपर कंडेंस नहीं करता है टू प्रेसिपिटेट। फिर से याद कर लीजिए मैंने क्या बोला था, Precipitation होने के लिए पहली दो कंडीशंस क्या है सर? पहली कंडीशन है हवा का ठंडा होना, दूसरी कंडीशन है उसका कंडेंसेशन होना, तभी जाकर के Precipitation होगी। इस केस में फॉग और मिस्ट के केस में ना तो आपकी कूलिंग होती है ना आपकी कंडेंसेशन होती है, क्योंकि ये दोनों फिनोमिना आपको देखने को नहीं मिलते, क्योंकि ये केवल और केवल suspension of water vapour in the air है, इसीलिए फॉग और मिस्ट को Precipitation की कैटेगरी में नहीं इंक्लूड किया जाता है। Is this point clear? चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट काइंड ऑफ जो Precipitation है that is rainfall, उसके बारे में बात कर लेते हैं। It is the most important form of precipitation, हमने पहले ही बात कर लिया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्म है, स्पेशली लो लैटिट्यूड्स में, जो आपके नीचे के अक्षांश होते हैं, जीरो से लेके 35-40 डिग्री तक के जो अक्षांश होते हैं, वहां पर आपको बहुत कॉमनली rainfall देखने को मिलती है। इसके सबसे अच्छे एग्जाम्पल भारत में आने वाला मानसून जो कि आजकल चल भी रहा है, और इसके अलावा जो आपकी इक्वेटर के पास पड़ने वाली बारिश होती है दोस्तों, ये भी इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल माना जाता है। नाउ ग्रेविटी का रोल इसमें भी रहेगा। Rainfall is falling of atmospheric moisture in the form of water. Obviously rainfall का मतलब क्या है, जब वाटर पानी के रूप में गिरेगा, जब वाटर वेपर पानी के रूप में गिरेगा तो उसको rainfall कहा जाता है। ये बोलना क्यों जरूरी है? क्योंकि वाटर अलग-अलग तरीकों से नीचे गिर सकता है। इस चीज को हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, रिकॉग्नाइज कर चुके हैं, एक्नॉलेज कर चुके हैं और अप्रिशिएट भी कर चुके हैं। दोस्तों यहां पर again one very important phenomena is gravity, कि सर ग्रेविटी की वजह से नीचे गिरता है तब उसको rainfall कहा जाता है। अब ये rainfall होने के लिए कुछ कंडीशंस होती हैं। एक कंडीशन हम लोग बहुत पहले पढ़कर आए थे कि relative humidity of the air जो है it must exceed 100%। Obvious सी बात है दोस्तों, अगर रिलेटिव ह्यूमिडिटी हवा की 100% को एक्सीड नहीं करेगी तब तक हम ये नहीं मान सकते कि rainfall होगी। Very very important. Again the warm and moist air will be lifted upwards, it will become saturated, clouds are formed, but the process of condensation begins only when the relative humidity of ascending air exceeds 100%. Again क्या बोला मैंने, देखिए सबसे पहले आपकी हवा ऊपर जाएगी, सर कूलिंग हो रही है, कूलिंग होने के बाद क्या होगा, कूलिंग होने के बाद बॉस यहां पर प्रोसेस ऑफ कंडेंसेशन स्टार्ट होगा। वो अलग बात है कि कंडेंसेशन होने के लिए एक प्री कंडीशन दिया हुआ है, that is the relative humidity must exceed 100%। Cooling हुआ, कंडेंसेशन हुआ और फाइनली क्या देखने को मिला, फाइनली सर हमें देखने को मिलेगी rainfall. This is how this process of rainfall occurs. Again cooling, condensation, precipitation. अब मैंने Precipitation को रिप्लेस कर दिया है with the word rainfall. Presence of warm, moist and unstable air and sufficient number of hygroscopic nuclei are prerequisite conditions for rainfall. इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में और इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में फर्क क्या है? फर्क कुछ भी नहीं है, केवल लिखने के तरीके में फर्क है। ध्यान से देखिए, पहले क्या बोला, हवा ऊपर जानी चाहिए। दोस्तों हवा कौन सी ऊपर जाती है? केवल गर्म हवा ही तो ऊपर जाती है क्योंकि वो हल्की होती है। मॉइस्ट हवा ही तो ऊपर जाती है, अनस्टेबल हवा ही तो ऊपर जाती है। अगर दोस्तों हवा स्टेबल होगी तो क्या वो ऊपर जाएगी? नहीं जाएगी। यही बात आपका पहला कंडीशन। इसी हवा की क्या होने वाली है? इसी हवा की ठंडक होने वाली है। Sufficient number of hygroscopic nuclei, ये मैंने क्या बोल दिया? ये मैंने बोल दिया क्लाउड्स। तो दोस्तों सेकंड पॉइंट क्या था कि क्लाउड फॉर्मेशन होगा, यही चीज तो यहां पे लिखी हुई है, sufficient number of cloud formation होगा तभी जाके rainfall होगी। Again we have concluded the same thing कि सर पहले होती है कूलिंग, उसके बाद होती है कंडेंसेशन और उसके बाद होती है rainfall.
क्या ये बात आपको समझ आ चुकी है? Is there any doubt in this? I don't think so इसमें किसी प्रकार की डाउट अब होनी चाहिए। अब दोस्तों rainfall के केस में मैंने आपको पहले एक चीज बता दी कि rainfall के केस में कभी कभार आपने देखा होगा कि काले बादल छाते हैं बट rainfall आती नहीं है। ऐसा क्यों होता है? हम बात कर लेंगे rainfall की किस्मों के बारे में, बट कुछ इंटरेस्टिंग चीजें जो आप रोजमर्रा की जिंदगी में देखते हैं उनको समझ लेते हैं। दोस्तों जब भी अगर आप देखते हैं कि मोटे काले बादल आपके आसमान में दिख रहे हैं बट फिर भी rainfall नहीं हुई है, ये क्यों हुआ है? ये हुआ है इस फिनोमिना की वजह से। याद कीजिए ये टी फोर और टी थ्री वाला फिनोमिना। अगर आपकी बारिश शुरू हुई लेकिन रास्ते में एक ऐसा एरिया आ गया जहां पर टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, जब वो ऐसा एरिया आएगा जहां पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा है तो वहां पर आपका जो rainfall है वो इवेपोरेट हो सकता है और धरती तक पानी पहुंचेगा ही नहीं। इस केसेस में होता है कि इवन दो काले बादल छाए हैं बट rainfall नहीं आई है। कितनी बार हमने मूवीज में देखा, लगान मूवी में हमने देखा कि बादल आते हैं लेकिन बारिश नहीं आती। क्यों? Because ये फिनोमिना देखने को मिल जाता है। तो ये ज्योग्राफिकली आप इस तरीके से बता सकते हैं कि अगर बीच में कोई ऐसा स्ट्रिप ऑफ एयर मास आता है जिसका टेम्परेचर ज्यादा है तो वो पानी को इवेपोरेट करवा देगा, जिसकी वजह से बारिश शुरू तो होती है लेकिन धरती तक नहीं पहुंचती है। ये थी आपकी कुछ बेसिक जानकारी। जो भी जानकारी मैंने आपको अभी तक दी है ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कम रेलेवेंट है, लेकिन ये फाउंडेशन बनाने के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अब लेकिन जो मैं चीजें आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं ये चीजें एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हाईली हाईली रेलेवेंट है। दोस्तों ज्योग्राफी और मेट्रोलॉजी में अगर हम बात करते हैं तो तीन किस्मों की rainfall की बात करते हैं। तीन किस्मों की rainfall है जिसको कि पहचाना गया है। The classification of rainfall is based on the process by which clouds are formed. The three types of rainfall are as follows. दोस्तों यही तीन टाइप्स ऑफ rainfall है। कोई मर्जी किताब उठा लीजिए, जहां मर्जी से सोर्स देख लीजिए, ये तीन टाइप ऑफ rainfall नहीं बदलने वाली है। नंबर वन पे बात करते हैं कन्वेक्शनल या फिर कन्वेक्टिव rainfall भी कहा जाता है, हालांकि ज्यादा commonly used word convectional rainfall ही होता है। नंबर टू पे दोस्तों बात करते हैं orographic rainfall, very very important. Bharat में आने वाली अधिकतर rainfall ओरोग्राफिक rainfall होती है। क्या होती है डिस्कस करूंगा, समझाऊंगा आपको, लेकिन एक बार केवल पहले नाम थोड़ा सा यूज टू हो जाइए। कन्वेक्शनल rainfall है, उसके बाद ओरोग्राफिक rainfall है और तीसरी rainfall जिसको हम साइक्लोनिक rainfall कहते हैं। जैसा इसका नाम है दोस्तों, साइक्लोन के साथ जुड़ी हुई जो बारिश होती है, चक्रवात के साथ जुड़ी हुई जो बारिश होती है, उसको साइक्लोनिक या फिर ज्योग्राफी के टर्म्स में फ्रंटल rainfall भी कहा जाता है। ये UPSC का एक बहुत ही फेवरेट कॉन्सेप्ट और वर्ड है। फ्रंटल क्या होता है मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ फ्रंट्स के बारे में, तब समझाऊंगा कि फ्रंट्स इसको क्यों कहा जाता है। बस एक बार के लिए फिलहाल याद कर लीजिए कि साइक्लोनिक rainfall का जो दूसरा नाम है वो फ्रंटल rainfall भी दिया गया है। अब बिफोर we move further आपको बहुत ही ब्रीफली समझना होगा और देखना होगा कि तीनों रेनफॉल्स के साथ जुड़े हुए जो कीवर्ड्स हैं वो क्या-क्या हैं।
दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कन्वेक्शनल या कन्वेक्टिव rainfall की। ऐसी rainfall which occurs due to the thermal convective currents cause due to heating of the ground surface, यानी कि ऐसी बारिश जो तब होती है जब आपका धरती बहुत ज्यादा गर्म हो जाती है। धरती बहुत गर्म होगी तो हवा उठेगी। दोस्तों मान लीजिए ये आपकी धरती है, बहुत गर्म हो गई है, हवा उठेगी, ऊपर जाएगी। दोस्तों जैसे जैसे ऊपर जाएगी ठंडी होगी, कूलिंग होगी, कंडेंसेशन होगी, बारिश होकर नीचे गिर जाएगा। ये होता है कन्वेक्शनल rainfall. दूसरा किस्म का rainfall जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, ओरोग्राफिक rainfall. ये केवल तब होती है जब कोई ऊंचा पहाड़ या कोई हाईलैंड का एरिया हो जो कि हवा को राइज करने के लिए मजबूर करवा दे, हवा को राइज करने के लिए मजबूर करवा दे। अब आपका पहाड़ था, इस तरीके से पहाड़ था, यहां से दोस्तों बारिश आई, बारिश आपकी हवा आ रही है, वे पहाड़ की वजह से हवा ऊपर चली गई। जब ये पहाड़ की वजह से हवा ऊपर जाएगी क्या होगा सर? फिर से कूलिंग, कंडेंसेशन और rainfall हो जाएगी। वही चीज। बेसिकली पॉइंट क्या है आपका, बेसिकली पॉइंट क्या है, सिंपल भाषा में कहूं, rise of warm air is the most important pre condition. Once the rise of warm air is happening, इसके बाद कंडीशन क्या है, इसके बाद उसकी कूलिंग और उसकी कंडेंसेशन तो हो ही जाएगी, और इसके बाद तो rainfall भी आपको देखने को मिल ही जाएगी। तो दोस्तों rise of the warm air is the most important condition. अब ये rising of the warm air जिस अलग-अलग फिनोमिना से होती है उसके बेसिस पर आपका ये टाइप्स ऑफ rainfall निर्धारित किया गया है। कन्वेक्शनल rainfall के केस में राइज ऑफ वार्म एयर क्यों हुआ? क्योंकि हवा बहुत हल्की हो गई थी। ओरोग्राफिक rainfall में राइज ऑफ वार्म एयर क्यों हुआ? ये आपका पहाड़ था, यहां पर ये हवा आई और ये हवा मजबूर हो गई ऊपर जाने के लिए। समझ गए आप लोग चीज। और दोस्तों साइक्लोनिक और फ्रंटल rainfall में क्या होता है, हवा के बड़े-बड़े टुकड़े होते हैं, वो हवा के बड़े-बड़े टुकड़े आपस में आके कोलाइड करते हैं। ये आपका हवा का एक बड़ा टुकड़ा है, इसने आके कोलाइड किया इस बड़े टुकड़े के साथ। जो इसमें से हल्का होगा दोस्तों वो चला जाएगा ऊपर, जो इसमें से भारी होगा वो रह जाएगा नीचे। अगेन हुआ क्या sir, rise of warm air हुआ। ये कंडीशन हमेशा यहां पर कांस्टेंट रहेगी, किसी भी तरह की बारिश हो, गर्म हवा का ऊपर जाना ही आपका सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है in order to cause the rainfall. किस तरीके से जाती है उस आधार पर ऑप्शन नंबर 1, ऑप्शन नंबर 2 या ऑप्शन नंबर 3 आपको समझनी है। सबसे पहले स्टार्ट कर देते हैं कन्वेक्शनल rainfall को समझेंगे, क्या-क्या कंडीशंस चाहिए पड़ते हैं। हर rainfall को समझने के सिंपल से तरीके हैं। पहले तो प्री कंडीशंस क्या होने चाहिए, उसके बाद दोस्तों ये मूवमेंट कैसे होती है और ये कहां-कहां पे देखने को मिल जाती है। बस ये दो चीजें, प्री कंडीशन क्या है, मूवमेंट कैसे होती है और धरती पे कहां-कहां पे देखने को मिलती है, यही चीजें आपको समझनी है। वेरी सिंपली अगर आप ये चीज समझ गए, rainfall का टॉपिक आपके लिए वहीं पे समाप्त हो जाएगा। अब देखिए कन्वेक्शनल या फिर कन्वेक्टिव rainfall ये क्या होती है।
इस टाइप की rainfall में there is thermal convective rise of hot and humid air. ठीक है, सिंपल राइज हो रही है, थर्मल कन्वेक्टिव राइज। जब आपकी हवा, ये आपका सरफेस था, ये आपका सरफेस था, जब ये यहाँ पे हवा ऊपर जाएगी दोस्तों, जब ये हवा यहाँ पर ऊपर जाएगी, इस पर्टिकुलर सिंपल से राइज को क्या कहा जाता है सर? इसको कहा जाता है थर्मल कन्वेक्टिव राइज। थर्मल और कन्वेक्टिव, थर्मल क्यों? क्योंकि केवल टेम्परेचर के आधार पर हवा ऊपर गई। कन्वेक्टिव क्यों? क्योंकि ये कन्वेक्शन की वजह से ऊपर गई। कन्वेक्शन याद है, पढ़कर आए थे हम लोग, पिछले चैप्टर्स में पढ़ा था हमने, कन्वेक्शन, कंडक्शन वगैरह वगैरह, याद करिए दोस्तों। क्योंकि ये केवल कन्वेक्शन और थर्मल फैक्टर्स की वजह से ऊपर गई, इसीलिए इसको थर्मल कन्वेक्टिव राइज कहा जाता है। Is this point clear? For the hot and humid air to rise, अब अगर आपको हॉट एंड ह्यूमिड एयर को राइज करवाना है, दो कंडीशंस देनी बहुत जरूरी है। ये दो कंडीशंस क्या है खुद समझिए, नीचे वाली चीज को एक बार मत देखिए, खुद समझिए। अगर हम चाहते हैं कि ये वाली हवा बारिश करवाए तो इस हवा की विशेषताओं में क्या होना चाहिए? पहले तो हवा होनी चाहिए सर गर्म, और दूसरी बात सर हवा होनी चाहिए गीली। गीली यानी कि नमी होनी चाहिए हवा में, थोड़ी ह्यूमिडिटी होनी चाहिए। अब बताइए हवा गर्म कैसे होगी? सर हवा गर्म होने का एक ही तरीका है, टेम्परेचर बढ़ा दो। अगर टेम्परेचर ज्यादा होगा हवा गर्म हो जाएगी। अच्छा दूसरी चीज, हमें चाहिए हवा में नमी। सर नमी होने का तरीका क्या है? याद कीजिए ह्यूमिडिटी में क्या बताया था, नमी होने का तरीका क्या है? सोर्सेज ऑफ मॉइस्चर होने चाहिए, या तो आसपास पेड़ हो जहां पे वहां से मॉइस्चर निकलेगा, या कोई वाटर बॉडी हो वहां से मॉइस्चर निकल सकता है। यही दो कंडीशंस आपकी चाहिए पड़ती हैं कन्वेक्शनल rainfall के लिए। पहली कंडीशन हवा को हॉट बनाना है, दूसरी कंडीशन हवा को ह्यूमिड बनाना है। ह्यूमिड कैसे होगा? Presence of moisture through evaporation to the air so that relative humidity becomes high. जितना ज्यादा मॉइस्चर होगा उतनी ज्यादा रिलेटिव ह्यूमिडिटी हो गई, जितनी ज्यादा रिलेटिव ह्यूमिडिटी होगी उतनी ज्यादा बरसात देखने को मिलेगी, है कि नहीं? बिल्कुल सही बात है। और हॉट कैसे बनाना था? Intense heating of the ground surface through incoming short wave solar radiation. याद कीजिए वही वाली बात, क्या कहा था मैंने? ये देखिए आपके सामने है, ये सूरज की किरणें हैं, ये यहां पर इस तरीके से किरणें आ रही हैं। दोस्तों जितनी ज्यादा किरणें स्ट्रांग होंगी उतना ज्यादा आपका टेम्परेचर बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? बिल्कुल सही बात है सर, टेम्परेचर आपका उतना ज्यादा बढ़ जाएगा। जब टेम्परेचर बढ़ेगा, यहां पर सन ने ग्राउंड को हीटअप कर दिया है, अगर मान लीजिए यहां पर मॉइस्चर का सोर्स होगा, ये वाली हवा नमी हो जाएगी, नमी होगी ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी तो क्या होगा, एक पॉइंट आएगा ड्यू पॉइंट का, बात करके आए थे ड्यू पॉइंट का पॉइंट को। दोस्तों ड्यू पॉइंट के पॉइंट पे आपकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी ऑलमोस्ट 100% के आसपास पहुंच जाती है, और यहां पर दोस्तों इसके बाद आपके क्लाउड फॉर्मेशन होने लग जाएगी। क्लाउड फॉर्मेशन होगी तो इसके बाद आपको बारिश होते हुई नजर आने लग जाएगी। ये सिंपल सा फिनोमिना है।
इन दिए हुए दो कंडीशंस में, ये वाले दो कंडीशंस जो कि हवा को हॉट और हवा की ह्यूमिड बनाते हैं, the moisture which is held by the air and the holding capacity of air are both very very high. याद कीजिए मैंने आपको रिलेटिव ह्यूमिडिटी में क्या बताया था, न्यूमरेटर में moisture held by the air आएगा, डिनोमिनेटर में उसकी कैपेसिटी आएगी। तो moisture held by the air very very high, moisture holding capacity of the air very very high, automatically RH बढ़ जाएगा, ऑटोमेटिकली बारिश आपकी होने वाली है। Hence it provides the perfect conditions for the rainfall. ये सिंपल सी कहानी है आपकी कन्वेक्शनल rainfall की। समझ आ गई बात? अगर आप इसको बहुत कॉम्प्लेक्स करेंगे, रटने की कोशिश करेंगे, कुछ भी याद नहीं हो पाएगा। आपको क्या ध्यान देना है? आपको ध्यान देना है सर एक तो हॉट चाहिए हवा और एक ह्यूमिड चाहिए। ह्यूमिड कैसे होगी? सोर्सेज ऑफ मॉइस्चर से होगी। हॉट कैसे होगी? इंटेंस हीटिंग से होगी। इतनी सी चीजों से आपकी हवा जो है राइज कर जाएगी और कन्वेक्शनल rainfall आपको देखने को मिल जाएगी। समझ आ गई बात? The ground surface is intensely heated due to the enormous amount of heat received. Air in contact with the warm surface also gets heated, becomes warm, it will expand and ultimately rise. Again, हवा का ऊपर उठना प्री कंडीशन। जब हवा ऊपर जाएगी ये ठंडी होगी, कूल होगी, कूल होने के बाद सैचुरेट होगी, सैचुरेट होने के बाद कंडेंस होगी, उसके बाद क्लाउड फॉर्मेशन होगा एंड फाइनली आपकी rainfall हो जाएगी। बताइए कुछ भी चीज अब आपको लग रही है मुश्किल? क्योंकि हमने पहले समझ लिया है कॉन्सेप्ट से कि हवा राइज करेगी, ठंडी होगी, मॉइस्ट होगी, तभी जाके तो rainfall होगी। दोस्तों वही चीज, rising of the air, cooling of the air, condensation of the air, cloud formation and rainfall, ये आपका प्रोसेस हर जगह सेम होने वाला है। किसी भी तरह की बारिश हो, साइक्लोनिक हो, ओरोग्राफिक हो, वगैरह वगैरह, फर्क क्या है कि हवा ऊपर उठी क्यों, किस प्रोसेस से उठी, उसके आधार पर आपका जो है टाइप ऑफ rainfall बदल जाता है। ये थी आपकी कहानी कन्वेक्शनल rainfall की। अब सवाल ये आता है कि ये धरती पर कन्वेक्शनल rainfall कहां कहां देखने को मिलती है। दोस्तों हमने आपको पहले ही कहा था कन्वेक्शनल rainfall इन जनरल जो rainfall है वो जीरो से लेकर के 35 डिग्रीज के बीच में आपको ज्यादा देखने को मिलती है, लेकिन कन्वेक्शनल rainfall मेनली आपको देखने को मिलेगी इक्वेटोरियल रीजन्स में। क्यों? क्योंकि इक्वेटोरियल रीजन्स में टेम्परेचर बहुत हाई होता है, जहां पे डेली हीटिंग होती है ग्राउंड सरफेस की अप टू नून। ऑब्वियसली दोपहर के 12 बजे तक आपका ग्राउंड सरफेस गर्म होता रहेगा, होता रहेगा, होता रहेगा। और दोस्तों जब आपका 12 बजे तक सरफेस गर्म होता रहेगा तो धीरे-धीरे दोपहर के 2 से 3 बजे के बीच में आपके बादल बनने शुरू हो जाएंगे। दोस्तों हर रोज इक्वेटोरियल एरियाज में ऑलमोस्ट हर रोज आपको बारिश देखने को मिल जाती है, कन्वेक्शनल rainfall ही देखने को मिलेगी। It is a daily and a regular feature.
कब ज्यादा होती है? ज्यादा होती है अप्रैल में और अक्टूबर में, due to spring and the autumn equinox, and it is least in July and January due to summer and the winter solstice. अब ये आपको खुद समझना है कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, ठीक है। याद कीजिए विंटर और समर सॉल्स्टिस पे मिड डे सन कहाँ चला जाता है? दोस्तों समर सॉल्स्टिस पे मिड डे सन चला जाता है tropic of Cancer. Winter solstice में it goes up to tropic of Capricorn, यानी कि उस टाइम पर आपकी जो बारिश की इंटेंसिटी है वो इक्वेटर पे कम हो जाएगी, लेकिन समर, स्प्रिंग और ऑटम इक्विनॉक्स पे आपका जो मिड डे सन है ये कहाँ रहता है सर? ये रहता है इक्वेटर के पास। क्योंकि ये चीजें रहती हैं इक्वेटर के पास, इसीलिए वहां पर आपको क्या देखने को मिलता है? वहां पर आपको बहुत ज्यादा टेम्परेचर देखने को मिलता है। सिंपल। इसीलिए अप्रैल अक्टूबर में आपकी कन्वेक्शनल rainfall डेली होती है, मैक्सिमम होती है, होती जुलाई जनवरी में भी है, लेकिन उस टाइम पे लीस्ट होती है। Is this point clear? दोस्तों ये वाला फिनोमिना आपको इक्वेटोरियल एरियाज के अलावा ट्रॉपिकल एरियाज, सब ट्रॉपिकल एरियाज और टेम्परेट इलाकों में देखने को भी मिलता है, लेकिन गर्मी के महीनों में। क्यों? क्योंकि temperature is the main pre condition, गर्मी नहीं होगी तो बारिश होगी नहीं। अब देखिए यहां पे अगर आप देखेंगे भारत में भी आपको कन्वेक्शनल rainfall देखने को मिल जाती है। कब देखने को मिलती है दोस्तों? अभी चल रहा है मानसून, अधिकतर इंडिया को फिलहाल मानसून rainfall मिल रही है। मानसून rainfall के पहले आप ध्यान दीजिए मई और जून में जब नॉर्थ इंडिया में बहुत ज्यादा आपका क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ जाता है, उस केस में किसी किसी दिन बारिश देखने को मिलती है ना आपको। दोस्तों वो जो किसी किसी दिन बारिश देखने को मिलती है उसको कहा जाता है प्री मॉनसूनल rainfall, और वो असल में होती है convectional rainfall. This convectional rainfall is defined as pre monsoonal rainfall. इसके इंडिया में अलग-अलग नाम हैं, मैं इंडियन ज्योग्राफी में आपके साथ डिस्कस करूंगा इसके बारे में डिटेल में, लेकिन यहाँ पे जान लीजिए कि ये देखिए नॉर्थ इंडिया को घेरने वाली होती है लू, उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलती है बैसाख, अ, वेस्ट बंगाल में काल बैसाखी, उसके बाद यहाँ देखने को मिलती है बाडोली चीरा, ये कहाँ पे होती है? आसाम साइड में। दोस्तों मैंगो शावर देखने को मिलते हैं कर्नाटका में, ब्लॉसम शावर्स देखने को मिलते हैं केरला वगैरह में। ये आपके साउथ वेस्ट मानसून विंड्स के आने के पहले होते हैं, before the onset of the south west monsoon winds, और इसे कहा जाता है प्री मानसूनल rainfall, और ये आपकी यही वाली कन्वेक्शनल rainfall है। क्या ये बातें आपको समझ आ गई? I hope आपको समझ आ गई होंगी। नहीं समझ आई हैं, you can join me on my personal Telegram channel, वहां पे जाके आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं, आपकी डाउट्स को जवाब दे दिया जाएगा। दोस्तों इस क्लास को यहीं पे वाइंड अप करूंगा। आने वाली क्लास में जो बची हुई rainfall की किस्में हैं उसके बारे में बातचीत आपके साथ मैं करने वाला हूं। इसके बाद हम जो है rainfall के चैप्टर को क्लोज करेंगे, वाइंड अप करेंगे। Stay tuned for the upcoming lecture of rainfall part number 2, जो कि Physical Geography का लेक्चर नंबर 16 होगा। बहुत जल्द आ जाएगा, प्लीज डोंट वरी। ऑल्सो जाने से पहले आपको फिर से एक बार याद करवा दूं दोस्तों, अगर आप लोग Unacademy में मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो Unacademy प्राइजेस बहुत ही जल्द बढ़ने वाले हैं। जो चीज़ें आपको ओपन मार्केट में 2.3 लाख की मिलती हैं, Unacademy आपको दे रहा है 55,000 में, और इसके ऊपर भी डिस्काउंट्स मिलते हैं अगर आप लोग कोड लगा देते हैं। कौन सा आपको लगाना है, ANIUPSC। दोस्तों ये वाला कोड अगर आप लगाते हैं तो आपको डिस्काउंट्स और मेरी पर्सनल गाइडेंस अवेलेबल करवा दी जाएगी। एक बहुत ही बेहतरीन ऑफर Unacademy लेकर आया है, understanding the problem of students. अगर आप लोग 2 साल का Subscription लेते हैं और मान लीजिए आप एग्जाम क्लियर नहीं कर पाते हैं तो Unacademy आपको 1 साल का Subscription completely free of cost देगा। केवल UPSC का ही नहीं, अन्य एग्जाम्स का भी देगा, सो that आप उसकी तैयारी भी कर सकते हैं। ये सारे के सारे फीचर्स Unacademy आपको ऑफर कर रहा है। और दोस्तों अगर आप लोग लेते हैं Subscription तो मेरे द्वारा तो पढ़ ही पाएंगे, इसके अलावा इंडिया के top educators आपको पढ़ाएंगे, इसके अलावा दिल्ली की फैकल्टी आपको पढ़ाएगी, इसके अलावा कई सारे ias आईपीएस ऑफिसर्स जो कि सर्विस में रह चुके हैं वो भी आपको पढ़ाएंगे। अलग-अलग तरह के बैचेस हैं, 1 ईयर बैच है, 2 ईयर बैच है, प्रीलिम्स का बूस्टर बैच है, ये सारे के सारे बैचेस और ये 18 अगस्त को नए बैच शुरू होने वाले हैं। अच्छा, अलग-अलग भाषा में है, इंग्लिश में है, इंग्लिश में है, हिंदी में है, जो चीज़ आपको सूटेबल लगती है उस तरीके से आप यहाँ पे आके पढ़ सकते हैं। जाने से पहले आपको फिर से याद कराऊं दोस्तों, Unacademy के कॉम्बैट में हिस्सा लेना है आपको अगर आप लोग स्कॉलरशिप लेना चाहते हैं। इसमें भी UNLOCK CODE आपको यूज करना है ANIUPSC का। एंड ऑब्वियसली हमारी फ्री टेस्ट सीरीज है, इसको भी जाके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। On that note, I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.